हलो फ्रेंज आज हम शुर्वात करेंगे आपके पाठे इटे मन के तता अस्तियां हडप्प सभ्यता के भाग एक की दोस्तो इस वीडियो में हम इस पाठ में इस्तिमाल हुए कुछ पारिभाशिक शब्द स्थान तता काल को पड़ेंगे दोस्तो फिर हम पढ़पस सभ्यता के आरंभ के बारे में जानेंगे फिर हम जानेंगे निर्वा के तरीके वै कृष्री प्रधयोगी की को आंत में हम मोहन जोदरों के बारे में पढ़ेंगे दोस्तो इतिहास पढ़ते समय आपने बहुत बार इसा पूर्व या इस्वी का इस्तिमाल होते हुए अपनी पुस्तक में देखा होगा तो चलिए दोस्तो पहले हम जानते हैं इस्वी या इसा पूर्व किसे कहा जाता है दोस्तो इसा पुर्व और इस्वी समय के लिए इस्तिमाल किया जाता है दोस्तो समय काल को हम एक टाइम लाइन यानि की समय की रेखा द्वारा देखने की कोशिश करेंगे दोस्तो इसा पुर्व और इस्वी इसा मसी यानि क्राइस्ट के बर्दे से रिलेटिर है दोस्तो इसा मसी के जन्म से पहले का काल BC या इसा पुर्व कहलाता है दोस्तो यहां BC का अर्थ है Before Christ दोस्तो इसा मसी के जन्म के बात के समय को AD या ISV कहा जाता है दोस्तो AD का अर्थ है Anodomini दोस्तो जो लोग इसा मसी के जन्म में विश्वास नहीं रखते हैं फे लोग BC की जगे BCE का इस्तिमाल करते हैं जिसका अर्थ है Before Common Era इसी प्रकार AD की जगे CE का इस्तिमाल किया जाता है जिसका अर्थ है Common Era दोस्तो BC या E सा पूर्व में समय उल्टे क्रम में चलता है इसके विपरीत AD या ISV में समय सीधे क्रम में चलता है चलिए दोस्तो अब कुछ पारिभाशिक शब्दों के पारे में चर्चा करते हैं दोस्तो चलिए सबसे पहले जानते हैं पूरा तत्व विद संस्कृती शब्द का प्रियोग कहां करते हैं दोस्तो पूरा तत्व विद संस्कृती शब्द का प्रियोग पूरा वस्तुओं के ऐसे सम्हूं के लिए करते हैं जो एक विशिष्ट शैली के होते हैं और समान्य तौर पर एक साथ एक विशिष भोगोलिक शेत्र तथा कालखंड में पाये जाते हैं दोस्तो चलिए अब जानते हैं हडपा सभ्यता की पूरा वस्तुओं के बारे में दोस्तो सिंदु घाटी सभ्यता को ही हडपा संस्कृती कहा जाता है दोस्तों हडपा सभ्यता के संधर्म में पुरा वस्तुव में मुहरे, मन के, बाट, पत्थर के फलक और पकी हुई इटे मिलती है दोस्तों ये वस्तुवे अफगानिस्तान, जम्मू, ब्लूचिस्तान तथा कुजराच जैसे शेत्रों में मिली है दोस्तों इस सभ्यता का नाम हडपा नामकस्तान जहां ये संस्कृती पहली बार खोजी गई थी उसके नाम पर रखा गया था दोस्तों इस सभ्यता का काल निर्धारन 2600 से 1900 इसा पूर्व माना जाता है चलिए दोस्तों आप समझते हैं कि हडपा सभ्यता आरंब में किस प्रतकार की थी दोस्तों इस सभ्यता को पूरे रूप से विक्सित होने से पहले कई आरंबिक हडपा संस्कृतिया यहां मौजूद थी दोस्तों आरंबिक हडपा संस्कृती द्वारा इस्तिमाल किये गए कुछ मिट्टी के बटन, शिल्प तथा क्रिशी के अवशेश पाए गए हैं दोस्तों पूरा तत्व विदो का यह कहना है कि इस समय वस्तिया आम तौर पर छोटी होती थी और बड़ी इमारते इन वस्तियों में नहीं पाई जाती थी चली दोस्तों अब जानते हैं हडपा सभ्यता की कुछ पूरा वस्तूओं के बारे में दोस्तों हडपाई मोहर हडपा सभ्यता की सबसे विशिस्ट पूरा वस्तू है दोस्तों हडपाई मोहरों को सेल खड़ी नाम के पत्थर से बनाया जाता था दोस्तों इस सभ्यता द्वारा पीछे छोड़ी गई पूरा वस्तूओं जैसे उनके आवासों, मृत भांडों, आभूशनों और जारों तता मोहरों से हमें बहुत सी जानकारी इस सभ्यता के बारे में मिलती है चलिए दोस्तों अब इन पूरा वस्तूओं के अधार पर जानते हैं कि इन सभ्यता के निर्वा के तरीके क्या क्या थे दोस्तो हडपा वासी बहुत से तरह के पौधे और जानवरों से भोजन प्राप्त करते थे जिसमें मचलिय भी शामिल दे दोस्तो हडपन सभ्यता वाली जगह पर गेहूं जो मसूर सफेचना यानी छोले और तिल जैसे अनाज पाए गए हैं दोस्तो गुजरात में इस सभ्यता वाली जगह पर बाजरा भी पाया गया है दोस्तो पूरा तत्व वीदों के अनुसार हडपस धलों पर पाए जाने वाले जानवरों की हड़ियों में मवेशी भेड, बकरी, भैस और सूवर शामिल है दोस्तो आर्कियोलोजिस द्वारा किये गए अध्यनों से ये पता चलता है कि ये जानवर पालतो थे चली दोस्तो आगे भड़ते हैं और जानते हैं उस समय की क्रिशी प्रोध्योगी की के बारे में दोस्तो पूरा तत्व वीदों को अभी तक ये है पस्ट तरीके से नहीं पता चला है कि हडपस सभ्यता के लोग क्रिशी किस प्रकार करते थे दोस्तो क्रिशी से रिलेटेड कई सारे प्रश्ण हमारे सामने हैं जैसे कि क्या जुताई कई जमीन पर बीजों का छिड़काव किया जाता था दोस्तो इसी के साथ मुघरो और टेराकोटा के मुर्तिकला को देख कर ये पता चलता है कि बैल का इस्तिमाल क्रिशी के लिए भी किया जाता था दोस्तो हलके टेराकोटा मोडल चोलिस्तान और बनवाली में पाए गए हैं दोस्तो उरतत विदो को काली बंगन में एक हलके मेदान का सबूत भी मिला है दोस्तो यहां दो फसले एक साथ उगाई जाती थी जिसको बहु फसल की तकनीख भी कहा जाता है दोस्तो हडपा सभ्यता का सबसे अनूठा पहलू शहरी केंद्रों का विकास था आईए ऐसे ही एक केंद्र मोहन जोद्रों के बारे में पढ़ते हैं दोस्तो यह बस्ती दो भागों में विपाज थी दोस्तो पहला खंड दुर्ग कहलाता था जो छोटा लेकिन उच्चाई पर बनाया गया था और दूसरा खंड अधिक बड़ा लेकिन नीचे बनाया गया था दोस्तो दुर्ग उच्चा था क्योंकि वहर मिट्टी के इटों के बने चबूत्रे पर बना था इसके चारो तरफ दिवारे थी जो उसे नीचे शहर से अलग करती थी दोस्तो नीचले शहर की भी दिवारे थी और कुछ इमारतें चबूत्रे पर भी बनी थी जो की नीव का काम करती थी दोस्तो हडपा सभ्यता की सबसे विशिष्ट विशेष्टाओं में से एक सावधानी पूर्वक नियोजित जल निकासी प्रदिती थी दोस्तो इसके लिए उप्योग किये जाती थी इटे जो धूप में सुखाई जाती थी और मानक अनुपात की थी दोस्तो निचले शहर में सडकों को ग्रीट पैटन में बनाया गया था जो एक दूसरे के समकोन था दोस्तो सबसे पहले नालियों वाली सडकों को बनाया गया था फिर उसके बाद मकान को बनाया गया था दोस्तो यहां घरेलू अपसिस्ट और गंदा पानी गली की नालियों से बाहर निकलता था दोस्तो उस समय के घर एक आंगन पर केंद्रित थे और उसके चारों तरफ कमरे होते थे दोस्तो पुरा तत्वीदो का मानना ये है कि आंगन शायद खाना बनाने के लिए और बुनाई जैसे कामों के लिए इस्तिमाल किये जाते थे खास कर गर्मी और शुष्क मोसम के समय दोस्तो ये माना जाता है कि वहाँ एकांता बनाए रखने के लिए बहुत कम खिर्किया थी दोस्तो इन घरों में कई विशेश्टाएं भी थी जैसे स्नान घर, सीडिया और व्यक्तिगत कुए चली दोस्तो अब हम शहरी जीवन को पहतर धंग से समझने के लिए मोहन जोदरों के विप्भिन शहरी केंदरों पर एक नजर डालेंगे दोस्तो दुर्ग पर हमें ऐसी सनरचनाई मिलती है जो शायद विशेश सार्वजनिक उद्देशियों के लिए उप्योग की जाती थी दोस्तो ये माना जाता है कि दुर्ग पर ही गोदाम वे अनके बंडार स्थापित किये गए थे दोस्तो दुर्ग पर एक माहान स्नान भी था जो एक बड़ा आयत का टैंक था जो चारो तरफ से गलियों से घिरा था ये बहुत ही अलग तरह से बनाया गया था और इसकी सनरचना ये बताती है कि ये कोई विशेश धार्मिक स्नान के लिए इस्तिमाल होता था चली दोस्तो अब जानते हैं इस वीडियो में हमने क्या सीखा दोस्तो इस वीडियो में हमने परिभाशिक शब्द, स्तान तथा काल के बारे में जाना हमने जाना कि हडपा सभ्यता का आरम कैसे हुआ उसके बाद हमने देखा कि हडपा सभ्यता के निर्भा के तरीके क्या थे और हडपा की क्रिशि प्रोध्योगी की के बारे में हमने जाना दोस्तों इसके बाद हमने हडपा के एक शहरी केंद्र मोहन जोदरों के बारे में पढ़ा अगली वीडियो में हम हडपा सभ्यता की समाजिक विभिन्ता के बारे में, शिल्प उत्पादन के बारे में और व्यापारिक सम्हंद के बारे में जानेंगे